Hello everyone, welcome back to the divine tarot. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope, I wish, I pray कि आप सब बहुत अच्छे होंगे गाइस। सो, आज की जो रीडिंग होने वाली है, इस रीडिंग में मैं देखूंगी कि आपके पार्टनर की आज रात की फीलिंग्स क्या है, ठीक है, वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं आज रात हम देखने वाले हैं। सो, आपको करना क्या है, आपको अच्छे से अपने पर्सन का ध्यान करना है, राइट। एंड हम यहाँ पे देखेंगे कि आपके पर्सन की फीलिंग्स, इमोशंस क्या है, क्या सोच रहे हैं वो, ठीक है। सो, चलिए देख लेते हैं। नियर फ्यूचर भी हम देखेंगे, ठीक है, नियर फ्यूचर क्या एक्सपेक्टेड है या क्या सोच रहे हैं ये पर्सन। जल्दी से अपने पर्सन का ध्यान कीजिए। डिवाइन यूनिवर्स एंजल्स गाइड करें और बताएं मुझे कि मेरे व्यूअर्स जिस व्यक्ति का ध्यान कर रहे हैं उस पर्सन के माइंड में क्या चल रहा है इस वक्त, आज रात क्या चल रहा है इनके माइंड में। गाइड करें डिवाइन, क्लियर मैसेजेस दीजिए। ये व्यक्ति अपने life में एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, ठीक है, डेफिनेटली ये व्यक्ति अपने life में क्लियरिटी चाहते हैं। आप जिस भी पर्सन के बारे में देख रहे हो, ये पर्सन अपनी life में एक नई शुरुआत करते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। जो ऑफर, जो अपॉर्चुनिटी इनके आसपास है ना, उन सारी चीजों से ये तंग आ चुके हैं। बहुत कम लोगों के लिए ये चीज रेजोनेट होगी, बट यस, आपने भी इनको पास्ट में ऑफर किया था, ठीक है। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस हो सकती है आपके पर्सन की राशि। यस, आपने भी पास्ट में इनको ऑफर किया है, ठीक है, बट उस ऑफर को कहीं ना कहीं इन्होंने किसी तीसरी पार्टी की वजह से या तो ऐसा हो सकता है कि मना कर दिया, या डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वे में कुछ ना कुछ चीज़ें इन्होंने लाइक आपको एक्सप्रेस ज़रूर करी है, ठीक है, बताई ज़रूर है, जिससे लाइक आप दोनों के बीच में सेपरेशन हुआ है या इन्होंने नहीं बताई, आपको कहीं से पता चला है, ठीक है, बट यस, चीज़ें कहीं ना कहीं इन्होंने गड़बड़ ज़रूर करी है, ठीक है। बट इस टाइम पे ये अपने life में एक नई शुरुआत चाहते हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि बहुत हो गया रोना धोना या बहुत हो गया लोगों के बारे में सोचना, ठीक है, अब मुझे अपने लिए एक्शन लेना है, अपने life में खुश रहना है। यस, थर्ड पार्टी सिचुएशन अभी भी बनी हुई है, ठीक है, और ये पर्सन परेशान हो चुके हैं थर्ड पार्टी से, लोगों से, लोगों की बकवास से कहीं ना कहीं परेशान हो चुके हैं। ऐसा लग रहा है पहले पास्ट में इनको लोगों के साथ उठने बैठने में या लोगों के साथ इंजॉय करने में बहुत मज़ा आ रहा था, बट अभी एकदम ऑपोजिट है इसका, ठीक है। ये व्यक्ति एक नई राह पे निकलना चाहते हैं, ऐसा लग रहा है ये बहुत जल्द ट्रैवल करने वाले हैं अपने विश के लिए, ठीक है। हो सकता है इनकी विश है बाहर जगह घूमना, ट्रैवल करना, ठीक है, बट बहुत लंबे समय से ये बर्डन में थे, ऐसा लग रहा है काफ़ी लंबे समय से स्ट्रगल कर रहे थे, बर्डन में थे, जिसके कारण ये व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहे हैं अपनी life में, ठीक है। बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन का सामना इन्होंने करा है। इन्होंने कभी भी अपने life में वो सारी चीज़ों को प्रायोरिटी नहीं दी जिससे इनको खुशी मिलती है, ठीक है। इन्होंने अपने लिए कभी एक्शन नहीं लिया। एरीज, लियो और सैजिटेरियस आपके पार्टनर की राशि हो सकती है, ठीक है।
इन्होंने अपने लिए कभी एक्शन नहीं लिया या अपने बारे में कुछ अच्छा नहीं सोचा, ठीक है। जब कभी भी इन्होंने चाहा कि ये खुद के बारे में सोचे या खुद के बारे में कुछ अच्छा लिखे, तभी कहीं ना कहीं इनको या तो बहुत सारी टेंशन हो जाती थी या लोगों का बर्डन या लोगों की विश पूरी करनी है, ठीक है, लोगों को सर्व करना है, ये सारी चीज़ें होती थी। बट यस, जो भी सिचुएशन है, जो भी जैसा चल रहा है, आपके पार्टनर उसको वहीं छोड़ के अपनी life में एक नई शुरुआत कर रहे हैं। चांसेस है कि अपनी life में कोई बिजनेस या कोई जॉब नया स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। कुछ ना कुछ इन्होंने डेफिनेटली फाइनेंस के रिलेटेड स्टार्ट जरूर करा है, जिसके बारे में प्लान बनाते हुए, ठीक है, मेहनत करते हुए नजर आ रहे हैं। चांसेस है रिसेंट पास्ट में इन्होंने किसी को खोया है, ठीक है, किसी दोस्त को या किसी ऐसे फ्रेंडशिप को जो ये बहुत मानते थे, ठीक है, जिसके साथ बहुत सारी चीज़ें अच्छी थी। ये आपकी भी एनर्जी हो सकती है। ऐसा लग रहा है इस पर्सन ने कुछ लॉस्ट करा है, उसके बारे में सोच रहे हैं। आर्गूमेंट की वजह से लॉस्ट हुआ है, ठीक है, इनके life में चीज़ें, बस ये सोच रहे हैं कि मेरे साथ आर्गूमेंट हुआ और वो व्यक्ति मुझे छोड़ के चला गया, उसके साथ फ्रेंडशिप कमाल की थी, उसके साथ love कमाल का था, ठीक है। सो ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली वे में ही आपको ही मिस कर रहे हैं, ठीक है। खुल के नहीं कहते ये पर्सन, हो सकता है कि सब कुछ छुपाते हैं, हिडन रखते हैं, ठीक है, बट फीलिंग्स और इमोशंस बहुत है इस व्यक्ति के मन में, डेफिनेटली छुपाते ज़रूर है ये, बट येस आपके लिए फीलिंग्स, इमोशन, डिज़ायर बहुत रखते हैं ये पर्सन। बट हाँ, आपसे जो लड़ाई झगड़े हुई है, आपसे जो मिसअंडरस्टैंडिंग रही है, ठीक है, उसके बारे में काफ़ी ज़्यादा सोच विचार करते हैं। इनको ऐसा लगता है कि काश आप दोनों के रिश्ते में कोई मिसअंडरस्टैंडिंग या कुछ चीज़ें खराब ना हुई होती, ठीक है। सो ये आपको एक ऑफर करते, एक love का ऑफर करते और आपके साथ ये बाहर घूमने जाते, ओके, आपके साथ चीज़ों में सेलिब्रेट करते, कहीं ना कहीं ये पर्सन आपके साथ जाने की इच्छा रखते, ठीक है। दी चैरियट की एनर्जी रिप्रेजेंट करता है किसी तैयारी की, कहीं बाहर जाने की, ठीक है। बट ये समटाइम्स ये राजा कंफ्यूज भी है कि क्या मेरा जाना सही होगा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इसको पॉजिटिव, इनका माइंड पॉजिटिव है नेगेटिव दोनों हो रहा है, ठीक है। बट राजा जो है वो काफ़ी स्ट्रांग है, इसका माइंड बहुत अच्छा चलता है, ठीक है, स्टडी में काफ़ी अच्छा है ये, ये काफ़ी नॉलेजेबल पर्सन है, डिसीजन बहुत अच्छा लेता है अपनी life में या लेती है, ठीक है, जिस भी तरीके से आप समझ सको, मैं जस्ट आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ कार्ड्स का, ठीक है। नियर फ्यूचर भी हम देखेंगे क्या एक्सपेक्टेड है, बट यस ये व्यक्ति चाहते ज़रूर हैं आपके साथ रहना, बट ऐसा लग रहा है अभी ये सिर्फ अपने life को लेके काफ़ी ज़्यादा कंसर्न है, ठीक है, अपने life के बारे में सोच रहे हैं, जो सिचुएशन जैसी है उस सिचुएशन को छोड़ के वहीं से निकल जाना चाहते हैं, because past में इनके life में बर्डन बहुत रहा है, ये बहुत अटक के रहे हैं पास्ट में, ठीक है। अब ये चीज़ों में अटकना नहीं चाहते या चीज़ों में और ज़्यादा कॉन्फ्रमाइज इनको नहीं चाहिए। भाई जितना कॉन्फ्रमाइज मैंने किया या जितना मुझसे हो सकता था, ठीक है, मैंने किया, अब मेरे से नहीं होगा। ये गिव अप करते हुए नजर आ रहे हैं, लोगों पे गिव अप कर रहे हैं, ओके, लोगों को छोड़ रहे हैं, ऐसा लग रहा है इनको इनको रियलाइज हो रहा है, पता है, ऐसा लग रहा है आपने ही इनको बोला था, ठीक है, कि लोग जो है वो ऐसे ही होते हैं, लोगों को जितना सर्व करोगे लोग उतनी की ज़्यादा की मांग करते हैं। अब इनको ये सारी चीज़ें समझ में आ रही है, कहीं ना कहीं इनको अब समझ में आ रहा है कि लोग इनसे कुछ ज़्यादा की मांग करते हैं, ठीक है, लोग इनसे ज़्यादा चाहते हैं। बट यस, आपके पार्टनर पहले देते थे, इंटरेस्टेड थे, बट अभी ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है। अब लोगों को देना कहीं ना कहीं इन्होंने बंद कर दिया है, ठीक है, और अपने life को लेकर के बहुत ज़्यादा सीरियसनेस आ गई है इनके अंदर अंदर ऐसा लग रहा है अपने life को खुल के इंजॉय करना चाहते हैं, अपने life में ढेर सारी खुशियाँ चाहते हैं ये व्यक्ति, ठीक है। यूनिवर्स गाइड करे और बताएं मुझे, मेरे व्यूवर्स जिस व्यक्ति के बारे में रीडिंग देख रहे हैं, क्या ये पर्सन मेरे व्यूवर्स के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं इस रिश्ते में? The wheel of fortune, the hierophant, king of cups, the emperor. वाह भाई क्या बात है, यह व्यक्ति आपके तरफ इनिशिएटिव लेना चाहते हैं, ठीक है, आपकी तरफ आना चाहते हैं। यस, ये व्यक्ति आपके बारे में सोच रहे, एक नई शुरुआत, लाइक क्लियर नहीं हो पा रहा था, ठीक है। स्टार्टिंग में मुझे ऐसा लग रहा था कि ये अपने जीवन में एक नई शुरुआत चाहते हैं, ठीक है, ये जॉब बिजनेस कहीं पे भी एक नई शुरुआत करते हुए नजर आ रहे हैं। एंड यस, ऐसा लग रहा है बहुत लोगों के लिए डिवाइन टाइमिंग क्लोज है, जिसकी वजह से इस पर्सन के माइंड में ऑलरेडी थॉट्स जो है वो आना स्टार्ट हो गए, ठीक है। ऑलरेडी इनको समझ आना स्टार्ट हो गया है कि चाहे थर्ड पार्टी सिचुएशन है या फोर्थ पार्टी सिचुएशन हो या कुछ भी सिचुएशन क्यों ना हो आपकी life में, इस व्यक्ति को रुकना नहीं है, ठीक है, इस व्यक्ति को स्टक नहीं होना। आप अपनी life में जो भी प्रॉब्लम है कहीं ना कहीं उसको संभालते हुए ही आपकी तरफ डिसीजन लेंगे जरूर, ठीक है। ये सफर आपकी तरफ है, डेफिनेटली आफ्टर टू मंथ्स या टू वीक्स ये आपके, आपके पार्टनर आपको कनेक्ट करेंगे, डेफिनेटली कनेक्ट करेंगे। और कोई ना कोई आपके फेवर में कोई ना कोई फैसला सुनाते हुए नजर आ रहे हैं, ऐसा लग रहा है। इनके मन में घबराहट जरूर रहेगी, ठीक है, इनके मन में क्लैरिटी नहीं रहेगी, लड़का लड़की जो भी है इनको क्लैरिटी नहीं रिसीव होगी। बट येस, उसके बाद भी कहीं ना कहीं ये अपनी इंट्यूशन के हिसाब से काम करते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है काफी डिसीजन मेकिंग पर्सन है, ठीक है, कोई अथॉरिटी पोजीशन है इनकी, और जो कुछ भी इन्होंने अपने life में पाया है वो काफी मेहनत से पाया है, इसके लिए वो काफी ज्यादा पॉजिटिव फील करते हैं, ग्रेटिट्यूड है इनमें, ठीक है, और समटाइम्स ईगो भी आ जाता है इनमें इस चीज को लेकर के। बट येस, ये कहीं जाने की भी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, डेफिनेटली ये पर्सन ट्रैवल करने वाले हैं। और ये हो सकता है कि अपने life में कहीं नई शुरुआत के बारे में सोच रहे हैं, कुछ अच्छी शुरुआत आपके साथ हो सकती है, ठीक है। यूनिवर्स मुझे बताएं नियर फ्यूचर क्या एक्सपेक्टेड है, नियर फ्यूचर क्या एक्सपेक्टेड है, डिवाइन गाइड करें और बताएं नियर फ्यूचर क्या एक्सपेक्टेड है इन दोनों के रिश्ते में, नियर फ्यूचर क्या एक्सपेक्टेड है। पेज ऑफ कप्स, आपके पार्टनर आपसे एज में छोटे हो सकते हैं, ठीक है, या आप छोटे हो या ये पर्सन छोटे, बट डेफिनेटली एज गैप है। Two of swords, एस ऑफ पेंटिकल्स, एक न्यू बिगनिंग तो होगी, ठीक है, आपके रिश्ते में। यस डेफिनेटली आने वाले समय में एक न्यू बिगनिंग होगी, बट ये इजी नहीं है, ठीक है। अगेन मैं रिपीट कर रही हूँ कि ये इजी नहीं रहेगा, बिकॉज आपके नियर फ्यूचर में टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी रिसीव हुई है, राइट। सो यस, ये आने वाला समय जो है, नियर फ्यूचर जो है, ये इतना ज्यादा इजी नहीं रहेगा। कहीं ना कहीं इस पर्सन को डाउट, कंफ्यूजन, ओके, इनके खुद के डर अंदर के, इनकी सोच की कमी इनको रहेगी ज़रूर, ठीक है। ये पर्सन सोचेंगे कुछ और, करेंगे कुछ और, और इनको समझ में आएगा कि मैं तो भाई ये नहीं कर सकता। स्ट्रेंथ काफ़ी लाएंगे अपने अंदर, कोशिश करेंगे कि चीज़ों को हैंडल कर लूँ, कोशिश करेंगे कि चीज़ों में सुधार ला लूँ, बट उसके बाद भी कहीं ना कहीं ये न्यू बिगनिंग करने से कतराते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। ऐसा लग रहा है करूँ या नहीं करूँ, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है इनको, ठीक है। बट इनका इंट्यूशन ही इनको गाइड करेगा। आई फील कि इनका इंट्यूशन ही इनको गाइड करेगा, ठीक है, और विक्ट्री आएगा इस रिश्ते में। बट थोड़ा सा सिचुएशन जो है आपको समझना होगा, बिकॉज ये पर्सन खुद बहुत परेशान है, ठीक है। एक ऐसी ऐसी रातों से ये डील कर चुके हैं ना, लाइक ये आपको बता भी नहीं सकते कि कितना ज़्यादा रोए हैं, तड़पे हैं और सिचुएशन कितनी ज़्यादा ख़राब रही है। आने वाले समय में भी कहीं ना कहीं ऐसी ही एनर्जी रहेगी, ये बहुत ज़्यादा रोएंगे, सोच विचार करेंगे, ठीक है, दस लोगों से बातें करेंगे, क्या करना सही है, क्या करना सही नहीं रहेगा, उसके बाद जा करके ये कोई इनिशिएटिव लेंगे, ठीक है। फाइव ऑफ पेंटिकल्स डेफिनेटली उसके बाद सिचुएशन में कहीं ना कहीं इंप्रूवमेंट आ सकती है, बट चांसेस है कि एक्शन ले ये, ठीक है। एस ऑफ वैंड्स की एनर्जी है, डेफिनेटली न्यू बिगनिंग हो सकती है आने वाले समय में आप दोनों के जीवन में, ठीक है। The sun and the queen of wands, yes ये पर्सन आपके लिए एक्शन ले सकते हैं, ठीक है। दी सन का कार्ड आ गया भाई, अब तो क्या ही कहना, ओके। बट ये सब कुछ चीज़ें ना अभी हाइड है, हाँ, फिलहाल ये पर्सन प्लान बनाते हुए नजर आ रहा है, ऐसा लग रहा है ढेर सारा प्लान बना रही है, ठीक है। मिस बहुत ज़्यादा करते ही आपको, प्लान बना रहे हैं आपके लिए कि आप दोनों के बीच में चीज़ें सही हो जाए, ठीक है। आप दोनों वापस से एक रिश्ते में आ जाओ और वापस से आप दोनों के रिश्ते में वो सारी चीज़ें सही हो जाए जो ये पर्सन चाहते थे, जिस तरीके से चाहते थे वैसा हो जाए, ठीक है। सो इनके कुछ लव मैसेजेस भी हम देखेंगे। ऐसा लग रहा है कि मैसेजेस के थ्रू ही आपको कुछ कहना चाहते हैं। यस, ये पर्सन आपको फिजिकली भी काफ़ी ज़्यादा मिस करते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। आपके साथ सेलिब्रेशन, आपके साथ हंसना, आपके साथ बोलना, उठना बैठना, ये सब चीज़ें मिस करते हैं। No one can even take your place in my heart, कोई भी एक ऐसा पर्सन नहीं है जो आपकी जगह इनके life में ले सकता है, ठीक है। No one compare to you, किसी का कंपेरिजन नहीं है आपके साथ कोई, लाइक ये कभी भी सपने में भी ना आपको किसी और के साथ कंपेयर नहीं कर सकते, ठीक है। I cried inside of me, definitely मैंने क्या कहा, कितनी सारी रातें इन्होंने रो के बिताई है या कितनी तकलीफ में इन्होंने काटी है ना, ये सिर्फ यही जानते हैं, ये किसी को बता भी नहीं सकते, इतना ज़्यादा पेन आपके पार्टनर ने सहा है, ठीक है। आप माने या ना माने ये सत्य है। व्यक्ति जब अकेला होता है वो डेफिनेटली रोता है अपने पार्टनर के लिए, ठीक है? आप इमेजिन करके देखो, चाहे पार्टनर कितना भी बुरा क्यों ना हो या किसी भी थर्ड पार्टी में इन्वॉल्व हो गया हो, ठीक है? हो सकता है कि उसकी अपनी कोई लेसन्स या जर्नी रही हो, ठीक है? उसके बारे में किसी और दिन बात करेंगे। हो सकता है कि ये पर्सन किसी के साथ धोखे से भी इन्वॉल्व हो गए या किसी तरीके से इनको अट्रैक्शन हो गया या एक्स वाई जेड जो भी रीज़न था जिसके वजह से ये थर्ड पार्टी के पास चले गए, ठीक है? जब उसके बाद इनको होश आई ना तो इनको ऐसा लगा कि मैंने सही नहीं किया, ठीक है? सामने वाले पर्सन के साथ गलत हुआ है एंड उसके वजह से कहीं ना कहीं इनको life में बहुत सारी चीज़ों का सामना करना पड़ा है। देन ये पर्सन रोते बहुत ज़्यादा है आपके लिए, ठीक है? I hesitate to express my feelings. आपके पार्टनर को अपनी फीलिंग्स बताने में काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है, ठीक है? बहुत कतराते ये पर्सन अपनी फीलिंग्स को, अपने इमोशंस को आपको जताने में, ठीक है? I know you miss me. आज भी आप इनका इंतज़ार करते हो, ठीक है? और आज भी आप इनके लिए वेट करते हो। यस, ये पर्सन जानते हैं I want to make love with you. Yes, ये आपके साथ एक love वापस से क्रिएट करना चाहते हैं, ठीक है? ये आएँगे ज़रूर, आपकी तरफ फैसला होगा ज़रूर। I want to touch you, so claim this energy guys. मैंने आपको कहा कि ये फिजिकली आपको मिस कर रहे हैं, डेफिनेटली आपको किस करना चाहते हैं और ये आपको मिस भी कर रहे हैं और टच भी करना चाहते हैं, ठीक है? Why you did this to me. So भाई आंसर चाहिए इनको आपसे, ठीक है? आंसर चाहिए कि क्यों आपने ऐसा किया या क्या चीज़ें आप इनसे गलती हुई या क्या चीज़ें आप दोनों के रिश्ते में कमी थी जो ये रिश्ता इस तरीके से हो गया, ठीक है? We have never only be friends, तो आप दोनों फ्रेंड्स नहीं हो, फ्रेंड्स से बढ़ के भी आप दोनों का अपर लेवल वाला रिश्ता है भाई। Hope you will understand me. Definitely आपके पार्टनर आपको बहुत मिस कर रहे हैं, ठीक है? आप दोनों का जो रिश्ता है ना, इस पर्सन को बहुत पसंद है। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आपके साथ जो बॉन्ड बना है ना, आपके साथ जो रिश्ता बना है, वो डेफिनेटली किसी और के साथ नहीं बन सकता, राइट? ये पर्सन बहुत अप्रिशिएट करते हैं आपको डेफिनेटली, बट ये आपको बताते नहीं है, ठीक है? समटाइम्स लाइक आपको सुन के भी लग सकता होगा कि भाई ये सारी बातें तो भाई ये मुझसे कहता ही नहीं है तो मुझे पता कैसे चलेगी, ठीक है? कैसे चलेगा या कैसे मैं पता लगाऊं। यस, आपकी तरफ कोई फैसला लेंगे, बट इनको थोड़ा सोचने समझने के लिए टाइम चाहिए, ठीक है? अगर आप अभी अप्रोच करोगे, पूछोगे, सो डायरेक्टली आपको मना कर देंगे, बट कुछ ना कुछ प्लान बनाते हुए ही नजर आ रहे हैं, ठीक है? आसपास के जितने ऑफर है इनके पास, <clears throat> इनके पास डेफिनेटली अपॉर्चुनिटीज ऑप्शंस है, ठीक है? क्लियरली नजर आ रहा है यहाँ पे अपॉर्चुनिटी एंड ऑफर्स है, बट उस अपॉर्चुनिटी और ऑफर को कहीं ना कहीं ये साइड में रखते हुए आपके बारे में सोच रहे हैं, डील कर रहे हैं, ठीक है? कि इमोशनली मुझे शांति कहाँ मिलती है, मेरा मेंटल पीस कहाँ है, मुझे कहाँ अच्छा लगता है बात करके या किससे कनेक्ट करके मुझे अच्छा फील होता है, इस चीज को ये पर्सन ढूंढ रहे हैं, ठीक है? और डेफिनेटली बहुत जल्द ये आपके पास आएँगे जरूर, बिकॉज इनको पता चल चुका है कि मेंटल पीस जो है वो सिर्फ और सिर्फ आपके पास है, ठीक है? वो किसी भी तीसरे पार्टी के पास इनको नहीं मिल सकता, ओके? जिसके वजह से ये जान चुके हैं कि कंपेयर तो भाई आपका नहीं कर सकते, किसी के साथ नहीं कर सकते। आप एक अलग ही लेवल की एनर्जी में रहते हो, ठीक है? आपका एक अलग ही भाई है जिससे कि ये बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट फील करते हैं, ठीक है? सो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्शन फील कर रही है व्यक्ति आपके लिए। यस, सो, ये थी गाइज आपकी रीडिंग। ओके, राशि मैं आपको बता देती हूँ, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, अगेन मैं रिपीट कर देती हूँ, ठीक है, Aries, Leo, Sagittarius and, uh, Pisces and Aries भी है, ठीक है, सैजिटेरियस है। मैं हिंदी में भी बता देती हूँ, कर्क राशि, कुंभ, मीन, तुला, कन्या, सिंह राशि, कर्क, मिथुन, मिथुन यानी कि जेमिनी राशि, वृष, टारस, एरीज, मेष। ओके, सो लगभग सारे ही साइन है, साइंस है यहाँ पे। एंड नंबर मैं आपको बता दूं, number 4, number 2, number 1 and number 9 represent हुआ है। ओके, नंबर 9 आया है यहाँ पे, सो ये इनके बर्थ नंबर में शामिल हो सकते हैं। नंबर 29 एंड 20 ये इनके बर्थ नंबर में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। सो यही सारे नंबर्स यहाँ पे दिख रहे हैं। सो ये थी गाइज आपकी रीडिंग। रीडिंग अगर आपसे रेजोनेट करी हो, रीडिंग आपको पसंद आई हो तो रीडिंग को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ढेर सारा प्यार दीजिए डिवाइन टैरो को, ठीक है। सो अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आप सभी से अगली रीडिंग में। Bye guys.